दोस्तों, aaj ke is video mein hum सीखने वाले हैं किस तरह wall mixer के लिये nal fitting की जाती है, किस तरह wall mixer के लिए Fitting की जाती है, किस तरह गीज़र का पॉइंट रखना होता है, किस तरह शावर के लिए पॉइंट रखना होता है दोस्तों, किस तरह commode seat के लिए nal fitting की जाती है। ये सब कुछ Fitting aaj ke is video में हम काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमने झीरी का काम पहले ही कर चुके हैं। यहाँ पे हमारा wall mixer के लिए Fitting आने वाली है और यहाँ पे हमें एक commode seat के लिए nal fitting करना है। तो उसके लिए हमें कितने पॉइंट देना होते हैं, कितनी हाइट पे देना होते हैं, कहाँ कहाँ पे देना होते हैं दोस्तों, ये सब के भी aaj ke is video में हम काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमने wall mixer के लिए झीरी की है। यहाँ पे हमने डैमेज सैनिटरी लाइन का भी काम किया है दोस्तों। यहाँ पे हमारी commode seat आने वाली है, इस पर भी हम आगे video बनाने वाले हैं। पहले aaj ke is video में हम सीखने वाले हैं किस तरह wall mixer की nal fitting की जाती है। हमने झीरी जो की है शावर के लिए की है। यहाँ पे हमारा शावर आने वाला है, यहाँ पे ठंडे के लिए पानी के लिए, और यहाँ पे गीज़र के लिए गर्म पानी के लिए हमारा पॉइंट आने वाला है। यहाँ पे हमारे टोटल तीन पॉइंट आने वाले हैं और यहीं से एक पॉइंट हमें नीचे की ओर ले जाना हो। पास में हमारा किचन बना हुआ है तो उसके लिए हमें यहाँ से फर्श से लाइन ले जाना होगी। यहाँ पे हमारे पास एक नल के लिए पॉइंट देना होगा। यहाँ पे नीचे की ओर हमारे पास जो commode seat आने वाली है, यहाँ पे हमारा हैंड शावर लगने वाला है। एक पॉइंट हमें यहाँ पे देना होगा जेट स्प्रे के लिए दोस्तों, और यहीं से लाइन हमें ले जाना होगी इस तरह से। यहीं से एक पॉइंट हमें यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे हमारा फ्लश टैंक आने वाला है तो फ्लश टैंक के लिए पीछे की ओर हमें पॉइंट देना होगा। तो चलिए हमने देख लिया है हमें Fitting किस तरह से करना है। अब Fitting में क्या क्या सामान लगने वाला है वो हम देख लेते हैं। देखते हैं हम यहाँ पर जो Fitting करने वाले हैं वो Cpvc से Fitting करने वाले हैं। बस Cpvc का सामान है जो सवा इंची का सामान है। ये सवा इंची की हमारे पास टी है। हम जो मेन लाइन आने वाले हैं वो सवा इंची की लाने वाले हैं, और जो हमें जो पॉइंट देना है वो हमें पौन इंची देना है। हमारे पास सवा बाई पौन की एक टी है। इस तरह से हम जो मेन लाइन है हमारे सवा इंची की, और जहाँ जहाँ पे नल के पॉइंट देना हमें पौन इंची के देना होंगे Cpvc में। और अगर आप यूपीवीसी Fitting करें दोस्तों तो आपको एक इंची की ही करना है। ये हमारे पास एल्बो है सवा इंची की। Cpvc का जो एक इंच का गेज होता है वो काफ़ी कम होता है। ये हमारे पास सवा इंची की हाफ शेड है Cpvc. ये हमारे पास ब्राश की एल्बो है पौन इंच बाई आधा की। इसकी जो थ्रेड है वो आधा इंच के हैं, और इसके जो हमारा जो इसका गेज है वो पौन इंच का है दोस्तों, क्योंकि नल के जो थ्रेड होते हैं वो आधा इंच के कसना होते हैं। हमारे पास पौन बाई आधा की ब्राश एल्बो है। हमारे पास आधा इंच पौन इंच की सादी एल्बो है। हमारे पास जो मेन लाइन आने वाली है नल के लिए वो पौन इंच की आने वाली है। और ये हमारे पास ब्राश की एफ टी है। कहीं पे हमें पीछे की ओर पॉइंट देना हो नल के लिए तो वहाँ पे ब्राश एफ टी लगाना होती है। हमारे पास Cpvc का सॉल्वेंट है दोस्तों। तो हमने सामान देख लिया है, हमें सामान क्या क्या लगने वाला है Fitting में। अब इसकी Fitting किस तरह से की जाएगी दोस्तों वो हम सीख लेते हैं। यहाँ पे हमें wall mixer के लिए Fitting करना है और यहीं से हमें एक इंच हमारी जो लाइन है मेन वो आगे की ओर भी ले जाना होगी। तो हमें जो wall mixer के लिए Fitting करना है वो पौन इंच की करना है। तो यहाँ पे हमारे गीज़र के लिए और जो ठंडे के लिए पॉइंट आने वाला है, इसकी जो गैप होती है वो आपको सात इंच रखना है, ज़्यादा या कम नहीं रखना है, क्योंकि wall mixer हमारा जो गेज होता है कसने के लिए जो उसकी नपती होती है वो सात इंच होती है। अगर आप ज़्यादा पर रखेंगे तो हमें काफ़ी दिक्कत आती है इसको कसने में।
तो चलिए पहले हमारी जो मेन लाइन है हम उसकी Fitting कर लेते हैं, उसके बाद फिर हमें wall mixer के लिए Fitting करना होगी। आप जब भी Fitting करें तो आपको सॉल्वेंट सही से लगाना है, वरना जो लाइन जो लीकेज की जो प्रॉब्लम होती है वो इसी वजह से होती है। हम सॉल्वेंट सही से नहीं लगाते हैं तो आपको सॉल्वेंट दोनों तरफ लगा देना है, Pipe में भी लगाना है और टी वगैरह एल्बो वगैरह जब भी आप Fitting करें तो उसमें भी आपको दोनों तरफ सॉल्वेंट लगाना है। और जब भी आप इसको इस तरह से बिठाएँ तो जितने हमारा सॉल्वेंट लगा हुआ है, जितनी इस एल्बो की नपती है वहाँ पे आपको इस तरह से Pipe को पूरा बिठा लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी टी और एल्बो की Fitting हो चुकी है। अब यहाँ से हमें एक पॉइंट नीचे की ओर ले जाना होगा। यहाँ पे नीचे बाहर की ओर हमारा एक बेसिंग लगने वाला है और यहीं से हमें किचन के लिए भी पॉइंट ले जाना होगा दोस्तों। तो पहले हम इसकी Fitting कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको Pipe को जितना भी नपती से काट लेना है और इसको आपको अच्छे से फिट कर लेना है दोस्तों। नीचे के हमारे जो पॉइंट आने वाले हैं वो दो पॉइंट आने वाले हैं, एक बेसिंग के लिए, एक किचन के लिए। तो वहाँ पे हमें सवा इंच लाइन नहीं ले जाना है, वहाँ पे एक सवा बाई पौन का इस तरह से हम रिड्यूसर लगा लेते हैं, क्योंकि हमारे पास सिर्फ दो ही पॉइंट है तो वहाँ पे हम पौन इंच से भी Fitting कर सकते हैं। तो हमारे पास एक रेड्यूसर है सवा बाई पौन का, जिससे हमारी जो आगे जो लाइन जाने वाली है वो पौन इंच होने वाली है। तो यहाँ पे हम इस तरह से हम रेड्यूसर को फिट कर लेते हैं दोस्तों। और यहाँ पे हमें एक टी लगने वाली है, क्योंकि हमें बाहर की ओर पॉइंट देना होगा, बाहर की ओर हमारा एक बेसिंग लगने वाला है। तो हमें जितना भी बड़ा Pipe लगने वाला है इस तरह से हमें इस टी को फिट कर लेना है नपती से। और यहीं से एक टी से हमें एक पॉइंट नीचे की ओर देना होगा। पास में हमारा किचन बना हुआ है तो उसके लिए हम जो लाइन ले जाने वाले हैं वो फर्श में से ले जाने वाले हैं। इस टी से हमें बाहर की ओर एक पॉइंट देना होगा बेसिंग के लिए। तो बेसिंग के लिए यहाँ पे हमें ब्रास की एफटी लगने वाली है। कहीं पर आपको इस तरह से दीवार के पीछे की ओर पॉइंट देना हो तो आप यहाँ पे ब्रास एफटी का यूज़ करें दोस्तों। यहाँ पे हमें दीवार के बराबर देख लेना है इसे कि हमारी जो दीवार का प्लास्टर है उससे हमारी एफटी बाहर नहीं जाए। यहाँ पे हम इसको चिपका लेते हैं और जितना भी बड़ा Pipe हमें लगने वाला है एल्बो में उसको यहाँ पे हम इसकी Fitting कर लेते हैं। ये पॉइंट हमारा बेसिंग के लिए आने वाला है दोस्तों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि electric के, plumbing के, House wiring के, nal fitting के जितने भी काम होते हैं हमारे घर में दोस्तों, वो सब कुछ आगे चैनल पर वीडियो डालने वाले हैं और आगे काफ़ी वीडियो डाल भी चुके हैं। तो चलिए wall mixer की हमें Fitting करना होगी। तो wall mixer की Fitting के लिए हमें जो ज़मीन से जो हमारा फर्श आता है पॉइंट आपको चौंतीस इंच पे रखना है। आप अपने यूज़ के हिसाब से भी रख सकते हैं, आपको कितना ऊंचा रखना है कितना नीचे रखना है, मगर जो इसकी मिनिमम हाइट होती है वो चौंतीस इंच होती है। उससे क्या होता है, wall mixer की हाइट जो होती है वो नल जो आता है हमारा उसका चार इंच नीचे की ओर होता है, तो टोटल इसकी जो हाइट रह जाती है ढाई फुट हो जाती है। वो काफ़ी हाइट रहती है दोस्तों यूज़ करने में हमें।
तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ब्राश एल्बो लगाना होगी इसके में, और ब्रास एल्बो के बाद हमें इसकी Fitting करना होगी। हमारे जो गीज़र के जो आपस के जो पॉइंट आने वाले हैं वो आपको सात इंच पे रखना है। तो पहले हम यहाँ पे हमारी जो टी आने वाली है मेन लाइन से सवा इंच की, वहाँ पे हमें सवा बाई पौन की एक टी लगाई है और वहीं से हम इस ब्राश एल्बो को फिट कर लेते हैं दोस्तों। इस नल से हमारा जो उस wall mixer में पानी आने वाला है वो ठंडा पानी आने वाला है मेन लाइन का। वो हमें यहाँ पे गीज़र के लिए और शावर के लिए Fitting करना होगी wall mixer के लिए। तो आपको एल्बो को देख लेना है, हमारी एल्बो कहीं से भी बाकी ना हो। आपको इस तरह से आपको सात इंच पर रख देना है इसका जो हमारा नल का पॉइंट आने वाला है। और शावर के लिए भी आप सात, साढ़े सात, आठ इंच में भी रख सकते हैं, क्योंकि इसकी जो wall mixer की जो नली होती है वो थोड़ी एडजस्ट होती है, आप उसको छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो आप इसको साढ़े सात इंच पर भी रख सकते हैं। और जो हमारा जो साइड का पॉइंट आता है गीज़र का, आपको उसको ज़्यादा गैप नहीं देना, आपको सिर्फ उसको सात इंच में नपती से ही रखना है। तो चलिए पहले हम हमारे पास जो शावर के लिए Fitting आने वाली है हम उसके लिए Fitting कर लेते हैं। यहाँ पे शावर के लिए हमें दोनों तरफ ब्राश एल्बो लगाना होगी। एक ब्राश एल्बो में हमारा wall mixer फिट होने वाला है और दूसरी एल्बो में जो ऊपर की ओर है उसमें शावर लगने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे हमें दोनों तरफ ब्राश एल्बो को सही से लगा लेना है और इसकी भी हमें नपती करना होगी। आपको ये पॉइंट है सात इंच या साढ़े सात इंच में भी आप रख सकते हैं इसे, क्योंकि हमारी जो wall mixer की नली होती है वो काफ़ी बड़ी होती है, तो आप उसको काट कर छोटी भी कर सकते हैं। आपको इस तरह से Pipe लगाने के बाद इसको अच्छे से टाइट कर देना है ताकि हमारा Pipe कहीं से भी नहीं हले। तो आपको बिरंजी वगैरह से इसको पहले शेड कर लेना है इस तरह से। यहाँ पे हमारा शावर के लिए और नल के लिए Fitting हो चुकी है। अब यहाँ पे हमें गीज़र के लिए पॉइंट देना होगा गर्म पानी के लिए। ये हमारी जो लाइन आने वाली है वो गीज़र के लिए आने वाली है। तो इन दोनों एल्बो को हमें सही से नाप लेना है। इनकी जो दूरी होती है हमें सात इंच पे रखना है और यहीं से हमारी एक मेन लाइन भी बाहर की ओर जाने वाली है दोस्तों। तो पहले हम wall mixer की Fitting कर लेते हैं। आपको इनको तीनों एल्बो को सही से रखना है, कहीं से बाकी नहीं करना है हमें, वरना हमें wall mixer कसने में काफ़ी परेशानी होती है। तो आपको तीनों पॉइंट को इस तरह से सात सात इंच पर रख देना है। आपको तीनों एल्बो को नापना होगा इस तरह से कि हमारे जो शावर के लिए हमने जो पॉइंट दिया है वो भी कहीं से बाका ना हो और ये हमारे जो गीज़र के लिए और नल के लिए पॉइंट है वो भी कहीं से भी बाकी ना हो। आपको तीनों एल्बो को इस तरह से नाप लेना है। अभी गीज़र की लाइन हमें बाहर की ओर ले जाना होगी तो हम इसकी नपती कर लेते हैं। यहाँ पे आगे की ओर हमें एक बाथरूम के लिए और पॉइंट देना है गीज़र के लिए, तो वहाँ पे हमें इस तरह से टी लगाना है।
दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम electric के, plumbing के, House wiring के, टॉयलेट seat fitting के, commode seat fitting के भी आगे काफ़ी video Banane Wale Hain और आगे काफ़ी video channel पर बना भी चुके हैं दोस्तों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारी wall mixer के लिए Fitting हो चुकी है। हमने इसकी नपती किस तरह से की है दोस्तों ये हम देख लेते हैं। आपको कहीं से भी इस तरह से अगर आपके पॉइंट बाकी हो तो आपको यहाँ पे एल्बो वगैरह को इस तरह से ऊपर नीचे कर लेना है। यहाँ पे हमारी एल्बो थोड़ी नीचे की ओर जा रही है तो आपको इसकी पैकिंग लगा लेना है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारे wall mixer की Fitting कंप्लीट हो चुकी है। आप plumbing का काम नए प्लम्बर हैं और आपको plumbing का काम करने में कोई परेशानी हो तो आप इस तरह से wall mixer को जो Fitting होती है वो आप बाज़ार से भी ला सकते हैं। देख सकते हैं हमारे पास एक बाज़ार की Fitting है, मगर हमने जो Fitting की है वो हमने हमारे हाथ से ख़ुद बनाकर की है दोस्तों। इस तरीके से आप रेडीमेड Fitting भी ला सकते हैं दुकान से। इसकी भी जो पॉइंट है वो सात इंच पर ही रखे हुए हैं दोस्तों। देख सकते हैं हमने इसकी यहाँ पे Fitting कितनी आसानी से की है और किस तरह से की है दोस्तों। इस तरह से आप Fitting कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। तो चलिए हमारी wall mixer की Fitting कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें यहाँ पे हमारी जो commode seat के लिए पॉइंट है उसके लिए हमें Fitting करना होगी। तो यहाँ पे हमें एक नल के लिए पॉइंट देना है कमोड के लिए। तो यहाँ पे हमें पो सवा बाई पौन की एक टी लगने वाली है। यहीं से हमें नीचे की ओर एक नल का पॉइंट देना होगा दोस्तों। यहाँ पे नीचे की ओर हमें एक ब्राश के एल्बो लगाना होगी, जिससे हमारा जो टॉयलेट seat के लिए जो नल का पॉइंट आने वाला है वो यहीं से आने वाला है। जो पॉइंट आने वाला है नल का वो हमें सत्रह इंच पे रखना है। हमारे जो नीचे की ओर फर्श लगने वाला है आप अट्ठारह इंच सत्रह इंच पर इसको रख सकते हैं, जिससे हमारे पानी के मग्गे वगैरह यूज़ करने में हमें कोई भी परेशानी नहीं होगी। आपको इसकी जो हाइट है वो आपको सत्रह इंच पर रख देना है फर्श से। तो यहाँ पे हमें एक नल के लिए पॉइंट हो चुका है। अब यहीं से हमें एक हैंड शावर के लिए पॉइंट देना होगा। आगे की ओर हमारा है हैंड शावर लगने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पर भी हमें सवा बाई पौन की एक टी लगने वाली है। हमारी जो मेन लाइन है वो सवा इंच की है और हमें जो नल के पॉइंट देना है वो पौन इंच के देना हो। तो यहाँ पे भी हमें इस तरह से एक टी को लगा लेना है और ऊपर की ओर भी हमें एक ब्राश की एल्बो लगने वाली है जिसमें हमारा हैंड शावर फिट होने वाला है दोस्तों। हमें ब्रास एल्बो की नपती कर लेते हैं और यहाँ पे इसको सिलेक्शन लगा के इसको फिट कर लेते हैं इस एल्बो में। ये हमारा जो पॉइंट है हैंड शावर के लिए हमने दिया है। तो यहाँ पे हमारी ब्राश एल्बो फिट हो चुकी है इस टी में। अब यहीं से आगे की ओर भी हमें एक टी लगाना होगी जिसमें हमारा जेट स्प्रे के लिए पॉइंट आने वाला है। जो हमारी commode seat होती है हमें इसमें जेट स्प्रे भी लगाना होता है, पिचकारी लगाना होती है, उसके लिए हमें एक पॉइंट यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा Pipe लगने वाला है दोस्तों इसकी नपती करके इसकी कटिंग कर लेना है और इसको भी हम इस टी में फिट कर लेते हैं। यहाँ पर भी हमें एक ब्राश के एल्बो लगाना होगी जेट स्प्रे के लिए। तो हमारे पास जो हैंड शावर के लिए हमने जो पॉइंट दिया है उसी की नपती से हमें इसको बराबर इस तरह से इसकी नपती करके इसकी भी Fitting कर लेना है दोस्तों।
आप जब भी इसकी Fitting करें Cpvc या किसी भी लाइन की दोस्तों, तो आपको सुलेशन लगाने का काफ़ी ध्यान रखना है, वरना जो लीकेज की ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसी वजह से होती है। हम सॉल्वेंट सही से लगा पाते हैं जिससे हमारी लाइन लीकेज होती है। आपको सॉल्वेंट जब भी लगाएं तो आपको दोनों पॉइंट में लगाना है। अब यहीं से दोस्तों हमें एक लाइन ऊपर की ओर ले जाना होगी, तो उस तरफ से ले जाना होगी, उस तरफ हमारा बाथरूम बना हुआ है। तो यहाँ पर हमें एक टी और एक हाफ शेड लगने वाली है, हमें इस तरह से इसकी लाइन बनाना होगी। ऊपर की ओर हमारी जो मेन लाइन जाने वाली है वो सवा इंच की जाने वाली है टंकी के लिए। तो यहाँ पे हमें एक टी और एक हाफ शेड लगने वाली है, क्योंकि हमें जो नल के पॉइंट जो हमारे चढ़ाने वाले हैं ऊपर की ओर, वो पास में बाथरूम में में चढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पे हमें इस तरह से इसकी लाइन बनाना होगी। एक टी और एक हाफ सेट से हम जिसकी लाइन बनाएंगे तो हमारा जो पॉइंट है वो उस तरफ बाथरूम में बिल्कुल सही से ऊपर की ओर जाने वाले हैं इस टी और हाफ सेट से। दोस्तों देख सकते हैं हमने यहाँ पे लाइन किस तरह से इसकी Fitting की है। अब यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा Pipe का टुकड़ा लगने वाला है इसके हमें नपती कर लेना है। अब यहीं से हमें इस Pipe को इसमें फिट करना होगा। आपको सुलेशन सही से लगाना है दोस्तों। तो चलिए इस टी को हम यहाँ पे दोनों तरफ सुलेशन लगा के इसको यहाँ पे इसमें फिट कर लेते हैं। अब यहीं से इस लाइन को हमें ऊपर की ओर टंकी में ले जाना है। देख सकते हैं यहाँ से हमने किस तरह से इसको अंडरग्राउंड Fitting किया है दोस्तों। हमारा Pipe जो टंकी का मेन लाइन जाने वाली है वो अंडरग्राउंड जाने वाली है झीरी से। अब यहीं से हमें एक फ्लश पॉइंट के लिए पॉइंट देना होगा। हमारे पास जो टैंक है फ्लश टैंक, उसके लिए हमें यहाँ पे इस तरह से एक पॉइंट देना है। तो यहाँ पे हमें एल्बो लगा के इसको फिट कर लेते हैं और यहीं से एक पॉइंट के लिए हमें यहाँ पे एक रेड्यूसर लगाना होगा, क्योंकि हमें सिर्फ एक ही पॉइंट देना है। तो वहाँ पे हमें पौन इंच का पॉइंट देना होगा। तो वहाँ पे हमें सवा बाई एक पौन का एक रेड्यूसर लगा लेते हैं दोस्तों। हमारी जो सवा इंच लाइन है उस रेड्यूसर से पौन इंच की होने वाली है। अगर आपको कहीं पर एक या दो पॉइंट देना हो तो आप वहाँ पे इस तरह से रेड्यूसर लगा ले, पौन इंच की लाइन से भी Fitting कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पॉइंट हो तो वहाँ पे आपको इस तरह से रेड्यूसर टी लगाना होती है, सवा बाई पौन की, एक बाई पौन की, जो भी आप Fitting करें। तो यहाँ पे हमारा फ्लश टैंक के लिए कनेक्शन आने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा Pipe लगने वाला है उसकी नपती करके आपको इस तरह से Fitting कर लेना है। और आप जब भी Fitting करें तो एल्बो वगैरह का मुँह आपको सामने रखना है, कहीं से बाकी नहीं रखना है, वरना फर्श लगाने के बाद हमारे जो नल वगैरह कसते हैं हम वो काफ़ी बाकी हो जाते हैं। अब हमारा जो बेल लाइन है ऊपर की ओर जो टंकी पे जाने वाली है हम उसकी Fitting कर लेते हैं दोस्तों। ये लाइन हमारी ऊपर की ओर जाने वाली है। तो यहाँ पे हमें एक Pipe को सुलेशन लगा के इसमें अच्छे से Fitting कर लेना है ताकि हमारी लाइन लीकेज ना हो कहीं से भी। तो आज के इस video में हमने काफ़ी आसान तरीके से बताया दोस्तों कि wall mixer के लिए नल fitting Kis Tarah Se Ki Jaati है, commode seat fit के लिए नल fitting Kis Tarah Se Ki Jaati है। तो यहाँ पे हमारी लाइन ऊपर की ओर टंकी पे जा चुकी है। अब हम समझ लेते हैं हमने Fitting किस तरह से की है दोस्तों। ये अपने wall mixer के लिए Fitting की है। यहाँ पे हमारे गीज़र के लिए पॉइंट आया है और यहीं से हमने एक रेड्यूसर लगा टी लगा के एक बाहर की ओर पॉइंट दिया और यहीं से नीचे की ओर हमारा एक किचन में पॉइंट जाने वाला है।
और यही से हमने एक रेडूसर टी लगा कि नल के लिए, एक गीज़र के लिए, एक शावर के लिए पॉइंट देना है। wall mixer के लिए Fitting की हमने और यही से हमारा एक पॉइंट नल के लिए यहाँ पे आया हुआ है। हमारी टॉयलेट सीट Fitting के लिए हमने Fitting की है, commode seat के लिए Fitting की है हमने। ये हमारा नल के लिए एक पॉइंट है। यहाँ पे हमारा एक हैंड शावर के लिए हमने पॉइंट दिया है। यहाँ पे एक जेट स्प्रे के लिए हमने पॉइंट दिया है और यहीं से एक टी हाफ शीट लगा के हमने ऊपर की ओर लाइन ले गए हैं और यहीं से हमने एक फ्लश टैंक के लिए कनेक्शन दिया है दोस्तों। तो आज के इस video में काफ़ी आसान तरीके से बताया wall mixer के लिए Fitting किस तरह से की जाती है। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।